Welcome to Study Channel, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर। यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन का इंतज़ार उत्तर प्रदेश के लाखों छात्र कर रहे हैं। जब तक ये आयोग सक्रिय नहीं होता है, जब तक अधिकारी कर्मचारी काम करना शुरू नहीं करते हैं, कुछ भी आगे प्रक्रिया नहीं बढ़ पाएगी। 2022 की असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम होना है, 2022 की टीजीटी पीजीटी की परीक्षा होनी है, लेकिन अभी तक कोई भी ऑफिशियल जानकारी नए आयोग से नहीं मिल रही है। अध्यक्ष की नियुक्ति हो गई, सदस्यों की नियुक्ति हो गई, उप सचिव के लिए आवेदन मांगे गए हैं, लेकिन इसके बावजूद कोई काम होता हुआ दिख नहीं रहा है। और इसी बीच एक ऐसी खबर निकल कर आई है जिससे छात्र काफ़ी ज़्यादा निराश हैं। नए आयोग ने काम तो कुछ भी नहीं किया, लेकिन वेतन बढ़ाने का प्रस्ताव दे दिया। एक तरफ जहां छात्र 4000, 5000, 10,000 की नौकरी के लिए भटक रहा है, वैकेंसीज निकल नहीं रही हैं, निकल रही हैं तो वो फंस जा रही हैं, पेपर लीक तो इस तरह से हो रहा है कि ये कोई बहुत छोटी सी बात हो, लेकिन वही अधिकारी अपने ही सैलरी, अपने ही वेतन के लिए परेशान हैं, वो भी बिना कुछ काम काज किए। तो ऐसी खबरों को देखकर छात्रों को काफ़ी ज़्यादा कष्ट हो रहा है, दुख हो रहा है। देख सकते हैं नवगठित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो हालत है ये काफ़ी अजीबो गरीब है। मार्च में सदस्यों और कार्यवाहक अध्यक्ष की नियुक्ति के बाद से कोई काम नहीं हो सका, लेकिन मज़े की बात यह है कि सदस्यों और अध्यक्ष के वेतन बढ़ाने का प्रस्ताव इन्होंने शासन को भेज दिया है। परीक्षा कराने का प्रस्ताव नहीं भेजा, लेकिन वेतन बढ़ाने का प्रस्ताव उन्होंने जरूर भेज दिया है। विज्ञापन में सदस्य और अध्यक्ष का जो वेतन है, ये आप सुनिएगा ध्यान से, सदस्य का जो वेतन है वो 1,48,000 है प्रति महीना और अध्यक्ष का वेतन 1,68,000 है। इसके बावजूद इनको संतोष नहीं है और सदस्यों का वेतन 2,05,000 और अध्यक्ष का वेतन 2,15,000 रुपये करने का प्रस्ताव भेजा गया है। वेतन के अलावा डीए के रूप में तकरीबन 75,000 रुपये, एचआरए के रूप में लगभग 12,000 रुपये, चार पहिया गाड़ी के लिए 200 लीटर तेल के लिए तकरीबन 20,000 रुपये, मोबाइल खर्च के नाम पर 2,000 रुपये इनको मिलते हैं। इसके पहले इसी भवन में संचालित उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सदस्यों और अध्यक्ष का क्रमशः जो वेतन था वो 1,48 और 1,68 मिलता था। तो विडंबना ही है कि जहां छात्र एक छोटी सी नौकरी के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है और उन्हीं की सेवा के लिए ये अधिकारी हैं, अध्यक्ष हैं, सदस्य हैं, तमाम लोग हैं, छात्रों के हित में तो कुछ हो नहीं पा रहा है और ये लोग अपने ही वेतन को बढ़ाने के फिराक में हैं। वेतन आप बढ़वाइए, किसी को कोई समस्या नहीं है, लेकिन जो आपकी जिम्मेदारी है, जो आपका काम है, जिस लिए आपको नियुक्ति दी गई है, जिसके लिए आप वेतन ले रहे हैं, वो तो काम आप करिए।
नवगठित शिक्षा सेवा चयन आयोग की पहली बैठक के डेढ़ महीने बाद भी उसके मिनट्स जारी नहीं हो सके। कार्यवाहक अध्यक्ष और प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा एमपी अग्रवाल की अध्यक्षता में आयोग परिसर में 8 मई को पहली बैठक हुई। उस बैठक में क्या निर्णय हुआ इसकी जानकारी अब तक किसी को नहीं है। कब तक परीक्षाएं होंगी कुछ भी अता पता नहीं है। तो एग्जाम को लेकर काम करने की आवश्यकता है, ना कि अपने ही वेतन को बार बार बढ़वाने की ज़रूरत है। सरकार को भी सोचने की आवश्यकता है कि जो लाखों लाखों छात्र हैं, फॉर्म भरे हुए हैं, एग्ज़ाम का इंतज़ार कर रहे हैं, उनकी परीक्षाएं जल्द से जल्द कराई जाएं और जब तक परीक्षाएं नहीं होती हैं किसी का वेतन ना बढ़ाया जाए। जो वेतन मिल रहा है उसको भी रोक देना चाहिए यदि परीक्षाएं सौ समय और सही तरीके से यदि नहीं हो पा रही हैं तो। माना कि अभी बहुत सारा काम होना है नए आयोग में, एग्ज़ाम कंट्रोलर के पद पर नियुक्ति होनी है, उप सचिव की नियुक्ति होनी है, लेकिन जो लोग हैं वो कम से कम अपना दायित्व समझें और अभ्यर्थियों के लिए सकारात्मक पहल करें ताकि आगे से कोई दिक्कत इन छात्रों को ना हो। तेरह लाख से अधिक छात्रों ने 2022 की TGT PGT में फॉर्म भरा है। सीटें तो काफ़ी कम है, आपको पता ही है, चार हज़ार एक सौ तिरसठ। इतने ही लोगों को नौकरी मिलनी है, बाकी तो बेरोज़गारी जैसी है वैसी रहेगी ही रहेगी, लेकिन कम से कम ये भर्ती पूरी तो होगी, इतने लोगों को नौकरी तो मिलेगा। इसके बाद फिर आगे की राह खुलेगी, नई वैकेंसीज, नई भर्तियाँ आएंगी। नहीं तो अभी 2022 में ही आज का युवा फंसा हुआ है, तेईस चौबीस तो ऐसे ही बीत गया। तो ये रहा आज की वीडियो में एक इंपॉर्टेंट अपडेट। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.